हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 40 साइज़ का फोर tucks का blouse का फुल Cutting मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और ये रहा मेरा अस्तर का कपड़ा। दोनों मैंने मेन कपड़ा जो है वो भी एक मीटर है और अस्तर का कपड़ा भी एक मीटर है। तो यहाँ पर देखिए, Cutting करने के लिए सबसे पहले कपड़े को हमें इस तरीके से खोल करके मैं दिखा देती हूँ। पहले आपको मैं कपड़े को अपनी तरफ से बंद भाग की तरफ रखती हूँ। ये देखिए, कपड़े का खुला भाग बाहर की तरफ है और बंद भाग मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। तो मैं क्या करती हूँ कि ऊपर और नीचे वाला जो पार्ट है वहाँ पर फ्रंट और मेन पार्ट जो है, बैक पार्ट जो है वो कट कर लेती हूँ और बीच में से स्लीव्स की Cutting करती हूँ। तो कुछ लोग इस तरीके से भी Cutting करते हैं। तो जैसा आपको कपड़ा बचता है आप उस तरीके से Cutting कीजिएगा। मैं यहाँ पर पहले कपड़े को फोल्ड कर लेती हूँ और इस तरीके से यहाँ पर जमाने के बाद ऊपर और नीचे की तरफ से फ्रंट और बैक पार्ट Cutting करने के बाद बीच में से स्लीव्स का Cutting कर लेती हूँ। तो सबसे पहले मैं Cutting कर रही हूँ बैक पार्ट की। तो यहाँ पर देखिए, नीचे की तरफ एक लाइन ड्रॉ करके पहले हमने कपड़े को सीधा कर लेना है। और blouse की जो लंबाई होती है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। चालीस साइज़ के blouse में मैं पंद्रह इंच टोटल लंबाई इसकी रख रही हूँ। मेज़रमेंट आप जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यही मेज़रमेंट मैं यहाँ पर ले रही हूँ। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का बढ़ाकर आप लीजिएगा। जैसे कि मुझे चौदह इंच तैयार रखनी है इसकी लंबाई, तो मैंने एक इंच बढ़ाकर उसमें मार्जिन का प्लस करके टोटल लंबाई ली है पंद्रह इंच। और डीप नेक के हिसाब से मैं इसे बना रही हूँ फ्रंट ओपन। तो ये रहेगा साढ़े पाँच इंच पर शोल्डर इसका। आर्म होल रहेंगे पौना छः इंच। पौना छः इंच से ज़्यादा आपको आर्म होल इसमें नहीं लेने हैं। शोल्डर साढ़े पाँच इंच, आर्म होल पौना छः इंच पर मार्किंग कर लेनी है। अब लेना है यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग। तो चेस्ट का चौथा भाग होगा दस इंच। तो यहाँ पर हम दस इंच पे मार्क कर लेंगे। फिर एक्स्ट्रा लेंगे डेढ़ इंच मार्जिन का। आपको मार्जिन ज़्यादा लगता है तो आप दो इंच तक भी ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, इस तरीके से मैंने मार्किंग कर ली है। नीचे की तरफ कमर का मेजरमेंट लेना है। तो कमर आपकी चेंज हो सकती है, चालीस साइज़ में बत्तीस भी हो सकती है, चौंतीस भी हो सकती है और तैंतीस भी हो सकती है। तो मेरे साइज़ में यहाँ पर चौंतीस कमर है, उसका चौथा भाग ले लिया है साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है मैंने मार्जिन के लिए। इसके बाद देखिए, सवा एक इंच पर आपको आर्म होल की गोलाई देनी है। बैक पार्ट में सवा एक इंच पे गोलाई देकर हम इसे कट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने बैक पार्ट को मार्किंग पूरी कर ली है और इस तरीके से मैं इसे कट कर रही हूँ। पीछे का जो गला है वो आप अपने हिसाब से डिज़ाइन के साथ बना सकते हैं इसे। नीचे से जो लाइन ड्रॉ किया था मैं इसे कट कर रही हूँ। तो बैक पार्ट की Cutting कर ली है। अब मैं आपको गले के लिए बता देती हूँ। गले का जो मेजरमेंट है वो रखेंगे हम ढाई इंच का, टू पॉइंट फाइव इंच यहाँ पर मार्क कर लेंगे।
तो देखिए ढाई इंच पर मैंने ली है गले की चौड़ाई और लंबाई आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। तो लेंथ मैंने रखी है इसकी दस इंच, नीचे से गले की चौड़ाई रखी है तीन इंच। एक चौकोर बॉक्स हमने इस तरीके से यहाँ पर बना लेना है और इसके बाद मैं ड्रॉ कर रही हूँ राउंड नेक। तो इसमें मैं बाद में डिज़ाइन बनाऊँगी, अभी मैं आपको सिंपल इसे राउंड नेक करके ही बता रही हूँ। आप अब आप भी अपनी पसंद से डिज़ाइन जो भी बनाना चाहें वो बना सकते हैं। बैक पार्ट की प्लेट्स लगाएंगे तो सेंटर से कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर मार्क कर लेंगे और लंबाई में मैं ले रही हूँ साढ़े चार इंच, फोर पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर लेना है। इसे नीचे की तरफ मिला देना है। दोनों तरफ से आधा आधा इंच लेते हुए इसे मिला देंगे इस तरीके से। तो ये हो गई हमारी बैक पार्ट की प्लेट्स और ये हो गया बैक पार्ट का कटिंग। अब करना है फ्रंट पार्ट का कटिंग। तो आसान तरीके से बत-, बता रही हूँ मैं आपको। आप इसकी कटिंग बंद भाग की तरफ से भी कर सकते हैं और खुले भाग की तरफ से भी कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे और या फिर जैसा आप करते हैं उस हिसाब से कर लेना है आपको। तो मैं इसे खुली तरफ से कटिंग करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए किनारी वाला पार्ट है यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको इसे इस तरीके से रख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर मार्क करना है आधा इंच। आधा इंच लेना है हमने हाई हुक की पट्टी अटैच करने के लिए, तो ये एक्स्ट्रा मार्क किया है। ये देखिए यहाँ पर देखिए मैंने चौक जो ले लिया है वो बहुत ही गलत ले लिया है, इसकी मार्किंग बराबर दिख नहीं रही है, पर आप ध्यान रखिएगा मैंने यहाँ पर आधा इंच लिया है और इस कलर का जो चौक है वो दिख नहीं रहा है कपड़े पे। ये देखिए अब इसके बाद मैंने इस पर रख लिया है अपना बैक पार्ट और एज it is हमें मार्क कर लेना है। पहले लिया है मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा, वो आधा इंच छोड़ते हुए हमने बैक पार्ट को इसके ऊपर रखा है। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ नीचे की तरफ से एक इंच बढ़ाकर। बैक पार्ट से हमारा जो फ्रंट पार्ट होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, तो यहाँ पर हमें एक इंच से बढ़ाकर लेना है। फ्रंट पार्ट से बैक पार्ट से फ्रंट पार्ट एक इंच बढ़ाकर लीजिएगा। ये देखिए, और आर्म होल्स तरफ से आधा इंच और नीचे कमर की तरफ से डेढ़ इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। वो इसलिए लेना है क्योंकि जब हम इसमें फोर tucks बनाएंगे तो जो कपड़ा है हमारा वो कम ना हो, इसके लिए मैंने यहाँ पर इसे बढ़ा कर लिया है। मार्किंग पूरी करने के बाद हमने इसे कट कर लेना है। तो ये ब-, कपड़ा इतना बचा है मेरा, इसमें आप स्लीव्स कट कर सकते हैं। तो ये जो छोटे-छोटे पीस कटते बचते हैं इसे हमें साइड में जोड़ करके, अगर आप बड़ी स्लीव्स बनाना चाहते हैं तो बड़ी स्लीव्स के लिए आप कपड़ा जोड़कर कटिंग कर सकते हैं। छोटी स्लीव्स तो निकल ही जाती है, बड़ी स्लीव्स के लिए आपको साइड में जोड़ लगाना होता है। और यहाँ पर देखिए हमें आधा इंच अंदर की तरफ लेते हुए मार्क कर लेना है। आधा इंच मैंने यहाँ पर अंदर की तरफ मार्किंग की है और इसे कट कर लेना है।
तो यहाँ पर मैंने आर्म होल की गोलाई भी कट कर ली है और इसके बाद मैंने इसे पलटा लिया था। मुझे इस तरफ से गोलाई करना सही लगता है गले की, तो मैंने इस तरफ कर दिया है back part, sorry front part को। और आधा इंच में यहाँ पर देखिए फिर से मार्किंग कर लेती हूँ, क्योंकि अब जो भी मार्किंग हम यहाँ पर करेंगे वो आधा इंच छोड़ते हुए ही करनी है। गले की चौड़ाई रखी है ढाई इंच। गले की लंबाई आप अपनी पसंद से लीजिएगा। मैंने रखी है यहाँ पर पौना पौना सात inch, six point seven five inch पे मार्क किया है और नीचे से भी ढाई इंच लिया है। सिंपल राउंड गला मैंने यहाँ पर बना लिया है। फोर tucks में आप आगे आप डिज़ाइन भी ले सकते हैं, तो अपनी पसंद से बना सकते हैं। यहाँ पर बेल्ट के लिए तीन इंच पे मार्क करना है। पूरा मैंने तीन तीन इंच पे मार्क कर लिया है और इसे सीधी लाइन ड्रॉ करके मिला दिया है। बेल्ट को साइड से हमने कम कर लेना है, क्योंकि हमें कपड़ा ऊपर वाले पार्ट पे ही चाहिए, बेल्ट पे हमें एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं जोड़ना है, तो वो मैंने कम कर दिया है। कमर की तरफ से आधा इंच ऊपर और आगे गले की तरफ से एक इंच ऊपर की तरफ बेल्ट को शेप देना है। जोड़ेंगे जब आप ध्यान रखिएगा कि ये वाला पार्ट इसी तरफ अटैच हो। यहाँ पर फोर tucks के लिए चार इंच लेना है विड्थ में और यहाँ पर गले के नीचे वाले हिस्से पे सेंटर मार्क कर लेना है आपको इस तरीके से। यहाँ पर डेढ़ इंच लेंगे ऊपर की तरफ और इसे यहाँ पर आर्म होल वाला जो पार्ट है यहाँ से आपको एक इंच इस तरफ कर लेना है, आधा से एक इंच। तो ये सभी मार्किंग मैंने कर ली है। अब इसकी लंबाई ले लेंगे दो इंच। लेंथ में मैंने इसे दो इंच में मार्क किया है और पौना एक इंच पौना एक इंच आप ले सकते हैं प्लेट्स के लिए और आधा आधा इंच भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन इंच पे एक मार्किंग की है। अब आपको इसके बीच का गैप देख लेना है कितना है। तो ये मेरे मेजरमेंट में आ रहा था पौना दो इंच, तो यहाँ पर भी पौना दो इंच पे मार्क कर लेंगे और इसे इस तरीके से यहाँ पर मिला देंगे। सभी साइज़ में आप प्लेट्स जो है इसी तरीके से मार्किंग कर सकते हैं। बस आपको जो नीचे का मेजरमेंट है जहाँ पर मैंने चार इंच लिया है, अगर चालीस से छोटा साइज़ होता है तो आप साढ़े तीन इंच लीजिएगा। यहाँ पर भी हमने पौना दो इंच पे मार्क करके इसे इस तरीके से मिला देना है। तो ये हो गया हमारा फोर tucks का मार्किंग। बीच में एक गोला जैसा बनना चाहिए। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर जो tucks की मार्किंग है वो मैंने कर ली है। इसे आपको दूसरी तरफ भी ट्रेस कर लेना है। तो आपको यहाँ पर मुझे जो नीचे कपड़ा है उसमें से मार्किंग दिख रहा था, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर भी मार्किंग कर दिया है।
और इसके बाद हमने इसका कटिंग कर लेना है। तो पूरा कट मार्किंग करने के बाद हम इसे कट करेंगे। आप देखिएगा मैं किस तरीके से कटिंग कर रही हूँ। जहाँ जहाँ हमने मार्किंग किया है वहाँ वहाँ से इसे कट करना है। गले का कटिंग आप जब स्टिचिंग करेंगे तभी कीजिएगा, जैसे कि अभी मैं इसका स्टिचिंग कर ही रही हूँ तो मैंने गले को कट कर दिया है। अगर आप सिर्फ कटिंग करके रख रहे हैं तो जब स्टिचिंग करेंगे तभी गले को कट किया कीजिए। इसके बाद देखिए ये हमारा बेल्ट हो गया है और ये फ्रंट पार्ट का कटिंग हो गया है। अब मैं कर रही हूँ इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट। सॉरी, इससे पहले हमें स्लीव्स का कटिंग भी करना है। तो स्लीव्स कटिंग करने के लिए ये देखिए, अगर आप बड़ी स्लीव्स निकाल रहे हैं तो साइड में जैसे कि चौड़ाई में कपड़ा कम है तो जो बचा हुआ कपड़ा है वो आप जोड़ सकते हैं यहाँ पर। और मुझे चाहिए पाँच इंच की स्लीव्स, तैयार होने के बाद वो चार इंच की हो जाएगी। तो मैं देख रही हूँ यहाँ पर तो ये बिल्कुल पाँच इंच पे ही आ रहा है कपड़ा। अब हमने इसे इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। और अगर आप कोई भी जोड़ नहीं लगाना चाहते हैं कपड़े पे तो आप अगर बड़े साइज़ का blouse बनाते हैं तो डेढ़ मीटर आप ले सकते हैं अस्तर का कपड़ा, उसमें आपको कोई भी जोड़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर देखिए डेढ़ इंच मार्जिन का छोड़ के आर्म होल हमें नापने हैं। तो ये आर्म होल मेरे मेजरमेंट में आ रहे थे सवा नौ इंच। फिर से एक बार नापेंगे ऊपर की तरफ से तो ये सवा नौ इंच आ रहे हैं आर्म होल। तो जब भी आप स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इस तरीके से आर्म होल नाप के ही कीजिएगा। अब ले रही हूँ मैं टोटल लंबाई स्लीव्स की पाँच इंच, आप अपने हिसाब से लीजिएगा। यहाँ पर सवा नौ इंच पे आर्म होल का मार्किंग मैंने किया है और ढाई इंच पर किया है मैंने इसे डाउन। हल्के हाथों से दे देंगे स्लीव्स का शेप। और नीचे का जो मेज़रमेंट है मेरा चौदह इंच है गोलाई, आधा लिया है सात इंच और डेढ़ इंच बढ़ाएंगे एक्स्ट्रा मार्जिन का। मार्जिन आपने blouse में जितना लिया था उतना ही आपको यहाँ पर भी रखना है। तो ये हो गई मेरी स्लीव्स की मार्किंग। अब कर रही हूँ मैं इसका कटिंग। तो इस तरीके से हमें इसे कट कर लेना है। आपको अगर बड़ी स्लीव्स लगानी है तो फिर आप उसे तीन इंच पे डाउन कीजिएगा। गहराई कट करेंगे तो आधा इंच लेना है आपको अंदर की तरफ और इस तरीके से शेप देने के बाद इसे कट कर लेना है। साथ ही साथ आप यहाँ पर मार्किंग ज़रूर कर लें ताकि जब आप स्टिचिंग करेंगे तो आपको पता रहेगा कि ये पार्ट आपको फ्रंट में ही अटैच करना है। तो मैंने कर ली है यहाँ पर स्लीव्स की भी कटिंग और अब मैं कर लेती हूँ इसका मेन कपड़े पर कटिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने मेन कपड़े पर कटिंग कर ली है। फ्रंट का पार्ट मैं आपको अटैच करके दिखा देती हूँ। बाकी का आगे का और स्टिचिंग देखने के लिए नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक दे रही हूँ, आप उसमें से देख के पूरे blouse का स्टिचिंग कर सकते हैं।
तो देखिए, अब मैं आपको इसका स्टिचिंग करके दिखा रही हूँ। सबसे पहले हमें इसे इस तरीके से जमा लेना है। नीचे रखना है मेन कपड़े को, ऊपर रखना है अस्तर के कपड़े को और चारों तरफ से सिलाई लगा लेनी है। तो इसे अटैच करते समय आपको ध्यान रखना है कि ना तो अस्तर में सल होने चाहिए, ना ही blouse में सल होने चाहिए। तो आप चाहें तो कटिंग करने के बाद भी आप एक बार प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि जितनी भी क्रीज है वो ख़त्म हो जाएगी और सल वगैरह भी ख़त्म हो जाएंगे और फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। तो यहाँ पर मैंने इसे अटैच कर दिया है मेन कपड़े को और अस्तर के कपड़े को साथ में। इसके बाद मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है इसे अस्तर के बराबर से कट कर रही हूँ। मैं हमेशा मेन कपड़ा जो है वो थोड़ा बढ़ाकर ही कटिंग करती हूँ ताकि स्टिचिंग करने में आसानी रहे। बाद में जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होता है वो आप कट करके निकाल दीजिएगा। अब बेल्ट तैयार करेंगे तो बीच में से बेल्ट को कट कर दिया है और यहाँ पर रखना है। अगर आप बेल्ट पलट के लगा, पलटा कर लगाते हैं तो उस तरीके से भी लगा सकते हैं। बेल्ट को भी मैंने अस्तर के साथ अटैच कर दिया है यहाँ पर और कर लेंगे इसका एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग। तो देखिए, एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने यहाँ पर कट कर लिया है और इसके बाद अब मैं कर रही हूँ यहाँ पर प्लेट्स अटैच। तो इस तरीके से हमें प्लेट्स को अटैच करना है। जहाँ जहाँ हमने मार्किंग किया है वहाँ वहाँ से हमें प्लेट्स अटैच करनी है। तो देखिए, मैं थोड़ा पास करके इसे दिखा रही हूँ आपको और थोड़ा स्लो भी कर दिया है मैंने। तो आप देख सकते हैं मैंने प्लेट्स लगाते समय कितना मार्जिन लिया है, उतना ही आपको लेना है। जैसे कि जब हम प्लेट्स लगाना शुरू करेंगे तो आगे से आपको थोड़ा ज़्यादा लेना है, जैसे कि मशीन का जो फुट होता है उसका एक पैर का मार्जिन लेते हुए। और फिर जब हम इसे उतारेंगे तो सिलाई आपको बिल्कुल कॉर्नर की ले आनी है और यहाँ पर पक्का कर देना है। जैसे ये सिलाई हमने लगाई, उतारते समय आप इसे पक्का कर लें और इस तरीके से सिलाई लगाकर प्लेट्स बना लें। तो देखिए कितना अच्छा उठाव आया है और फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छी आ गई है। अब आपको क्या करना है, ये देखिए जब हम प्लेट्स लगाते हैं तो थोड़ा कपड़ा जो है वो आगे पीछे हो जाता है। तो पहले क्या करना है, आपको सिलाई लगानी है, उसके बाद आपको इसे कट करना है। कपड़ा दब जाएगा, ये देखिए, और कपड़ा आपका एक जैसा कटिंग भी हो जाएगा। ऐसे ही आपको आर्म होल तरफ भी कर लेना है। पहले सिलाई लगानी है, उसके बाद कपड़े को कट करना है। अब मैं यहाँ पर बेल्ट अटैच करके दिखा रही हूँ। तो देखिए आपको बेल्ट इस तरीके से अटैच करना है। ये जो नीचे का टस tucks होता है हमारा, प्लेट्स जो होती है, इसे आगे की तरफ रोल कर दीजिएगा, आगे की तरफ या पीछे की तरफ। और नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए आपको यहाँ पर बेल्ट अटैच करना है और इस पर डबल सिलाई ज़रूर लगाइएगा। तो ये बेल्ट भी मैंने अटैच कर दिया है और अच्छी फिनिशिंग के साथ ये अटैच हुआ है। साइड में जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा रहता है पहले आप सिलाई लगाएं, उसके बाद फैब्रिक को कट करें।
ज़्यादा कपड़ा दिखता है तो पहले एक बार नाप करके फिर कटिंग कीजिएगा। तो ये मैंने बेल्ट भी यहाँ पर अटैच कर दिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ हाई की पट्टी अटैच करके। तो मैं इस तरफ हाई की पट्टी लगाती हूँ, अगर आप हुक की लगाते हैं तो हुक की ही लगाइएगा, जैसा भी आपको ठीक लगे। दोनों में से किसी भी तरफ आप अटैच कर सकते हैं, या फिर कस्टमर के blouse अगर बनाते हैं तो उनके blouse में जिस तरफ अटैच होती है हाई हुक की पट्टी, आपको उसी तरफ करनी होती है। तो पहले हम यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर ध्यान रखिएगा आपको आधा इंच का ही मार्जिन लेना है। जैसे कि आपको लगता है कि कम है तो एक बार फिर से सिलाई चला लीजिएगा, और क्योंकि अगर आप इसे कम लेंगे, आधा इंच से कम लेंगे तो आपका शोल्डर जो है वो डाउन होगा। हमने यहाँ पर कटिंग करते समय आधा इंच का मार्जिन लिया था तो उतना ही आपको सिलाई में दबाना है। नीचे रखेंगे हाई की पट्टी, सिलाई लगाएंगे और ऊपर की तरफ कर रही हूँ इससे फोल्ड। मैंने इसमें मेन कपड़ा अटैच नहीं किया है, आप चाहें तो मेन कपड़ा भी अटैच कर सकते हैं। और इसके बाद एक सिलाई कॉर्नर की ज़रूर लगाइएगा, इससे अच्छी फिनिशिंग आती है हाई की पट्टी में और वो उठी हुई नहीं लगती है। तो मैंने यहाँ पर बेल्ट और हाई की पट्टी अटैच कर ली है। इसके बाद मैं कर रही हूँ यहाँ पर गले पे पट्टी लगा रही हूँ। आप अगर पाइपिंग लगाना चाहें तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं, या फिर ये वाला तरीके से क्रॉस पट्टी लगाइएगा। तो तिरछी पट्टी आपको कटिंग करनी है। ये देखिए क्रॉस पट्टी, इसे जोड़ना आपको इस तरीके से है। और ये पट्टी हमारी होगी विड्थ में सवा एक इंच की। इसकी जो पट्टी की चौड़ाई है वो सवा एक इंच की है। यहाँ पर एक पैर का मार्जिन लेते हुए आपको इसे अटैच करना है। ज़्यादा मार्जिन नहीं लेंगे, आधा इंच से कम होता है एक पैर का मार्जिन, तो उतना ही आपको यहाँ पर लेना है। सिलाई लगा दी है, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए पट्टी को कर लेंगे कटिंग। और यहाँ पर इस तरीके से छोटे छोटे कट लगाइएगा। ये कट लगाने से जो गला है वो बहुत ही अच्छी तरीके से पलट जाता है। फिर एक सिलाई पट्टी को इस तरीके से इस तरफ करते हुए लगाइएगा। पट्टी को एक सिलाई मैंने इस तरफ करते हुए अटैच कर दी है और आगे से जो पट्टी हमने छोड़ी थी इसे मैंने अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया था और छोटे छोटे कट यहाँ पर आपको लगा लेने हैं। छोटे छोटे कट मैंने लगा दिए हैं। अब इसके बाद आप इस तरीके से करें पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड और यहाँ पर सिलाई लगाएं। बहुत ही अच्छी फिनिशिंग इसमें आ जाती है और अच्छा भी लगता है और कम समय में आपका गला बनकर बनकर तैयार हो जाता है। तो मैंने यहाँ पर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। जब आप इस पर प्रेस लगाते हैं तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। ये देखिए मेरा गला बन के तैयार हो गया है। अब मैं आपको नीचे कमर पट्टी लगाना बता रही हूँ कि कमर पट्टी कैसे लगानी है। तो जो कपड़ा आपका बचता है और उसकी पट्टी आप इस तरीके से कट कर लें। कमर पट्टी आप सवा एक से डेढ़ इंच की कटिंग कर सकते हैं।
तो कुछ लोग बेल्ट को नीचे से पलटा देते हैं तो आप उस तरीके से भी लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने पट्टी को एक तरफ से फोल्ड कर दिया था, लगाने में आसानी रहेगी। नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए और पट्टी को आगे की तरफ थोड़ा छोड़ते हुए हमने अटैच कर देना है। आप अगर तुरपाई करना चाहें तो पट्टी को इस तरीके से सिलाई लगाकर कच्ची सिलाई डाल सकते हैं, फिर बाद में तुरपाई करके पट्टी को सिलाई जो है वो खोल सकते हैं। मैं यहाँ पर सिलाई ही लगा रही हूँ। तो एक सिलाई मैंने इस तरीके से पट्टी के ऊपर लगाई, फिर पट्टी को कर दिया है अंदर की तरफ फोल्ड। आगे की तरफ से जो कपड़ा हमने छोड़ा था इसे भी पूरा अंदर की तरफ कर देना है। अच्छे से सिलाई लगाकर पक्का कर देना है कॉर्नर पे। जब भी आप सिलाई को उतारते हैं तो वहाँ पे पक्का ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।